जिलापदाधिकारी ने कोरोना वाइरस संक्रमन जांच केम्प में बरते जाने वाले एतिहात के बारे स्थानिय लोगों को बताया साथ ही जिलापदाधिकारी ने सरेंग गाव का भ्रमन किया तथा लोगों को मास्क नहीं पहनने पर जुर्माना लगाया गया जिलापदाधिकारी ने ग्रामीन क्षेत्रों में लाकडाउन का अनुपालन किया जा रहा है अन्यता नहीं इसके लिए उन्होंने ग्रामीन क्षेत्र में ब्रह्मन किया तथा पाया कि सभी स्थानों पर लाकडाउन का अनुपालन किया जा रहा है साथ ही लोग सोशल डिस्टेशन का अनुपालन कर रहे हैं उन्होंने ग्रामीनों से अपील किया कि अभी कोरोना का संक्रमन समाप्त नहीं हुआ है मास्क का उप्योग, सोशल डिस्टेंशन का अनुपालन तथा साफ सफाई पर ध्यान रखे तो COVID-19 शीग्र ही हमारे समाज से समाप्त हो जाएगा जिलापदाधिकारी ने ग्रामीनों से कहा कि आपको जरासा भी अनुभव हो कि आप COVID-19 से संक्रमित है तो तुरंत इसका जांच अपने नजदी की स्वास्थय के इंद्र पर करावे अब COVID-19 का इलाज संभव है साथ ही उन्हुने ग्रामीनों को सेनिटाइज अथ्वा साबुन का इस्तेमाल करने हेतु बताया जिला पदाधिकारी ने कहा कि समय समय पर साबुन का प्रयोग करते रहें रमन कार्यक्रम में जिला पदाधिकारी के साथ साथ सिविल सर्जन, जिला परियोजना प्रबंधक, स्वास्थय प्रखंड विकास पदाधिकारी, मकदुमपूर अंचल अधिकारी, मकदुमपूर सहित अन्य स्वास्थय कर्मी उपस्थित थे. जहानाबाद से दिनेश कुमार की रिपोर्ट पता चल जाएगा अगर संक्रमन हुआ है तो पता चल जाएगा, नहीं हुआ है वो भी पता चल जाएगा अगर संक्रमन हुआ है आपको पता चलियाएगा तो आप अपने घर में अलग रहेंगे या हम लोगों का जो कवीड होती चले वहां के रहिएगा ताकि और आपका परिवार और बाकि आपका महला गाओं के लोगों को नहीं होगा ठीक है इसलिए आप लोग करा रहे हैं पूर डन्स डन्स झार आंस यहम मतिक की का लग्रेंग की इसलिए्र इसलिए यिए हैं kita बास्स hydro debrाड वां का आपका यह सुष प्यां की लिए महां सूरल आदान दोल आपका इसलिए 15,23 और रहे हैं लिएक का इसलिए 15,3 दोला यहां रहे हैं लिएका इसलिए 16,なくवा ँ lite ऊν Tae scene tim झाल झाल